हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा चैनल magnet brains पर। और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका Chemistry फैकल्टी हाजिर हूं लेकर एक और धमाकेदार, एक और अमेजिंग, एक और एक्साइटिंग सेशन लेकर, जिसमें जिसमें हम कंटिन्यूएशन टॉपिक लेकर आए, यानी कि isomerism का part 2 डिस्कस कर रहे हैं। यानी कि इस Video में हम लोग isomerism का पार्ट सेकंड जो होगा उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और isomerism part 2 के बारे में जानेंगे। तो ये coordination compounds का कंटिन्यूएशन टॉपिक है, जिसमें हमने पिछले Video में isomerism का पार्ट 1 देखा था और उसमें हमने सिर्फ structural isomerism की बात की थी। अगर आपको याद हो तो उस Video में मैंने आपको बताया था कि आइसोमर्स जो होते हैं वो दो पार्ट में बांटे जाते हैं, एक स्ट्रक्चरल एक स्टीरियो, एक स्ट्रक्चरल और एक स्टीरियो। जो structural isomerism होता है, जो structural isomerism की हम लोग बात करते हैं, उसमें हम लोग कहते हैं कि भैया बॉन्डिंग ही बदल जाए, यानी कि जो अरेंजमेंट है, स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बदले कि पूरा का पूरा बॉन्ड ही बदल जाए, तो ऐसे आइसोमर्स को हम स्ट्रक्चरल आइसोमर्स की कैटेगरी में रखते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं कि अगर बॉन्ड की सिर्फ ओरिएंटेशन बदल बदल दी जाए, अगर एटम्स जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं उनका एंगल बदल दिया जाए, उनका थ्री डी अरेंजमेंट बदल दिया जाए, तो जो आइसोमर्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं स्टीरियो आइसोमर्स। और जो स्ट्रक्चरल होते हैं वो हमने पिछले Video में देख लिया था। इस Video में यानी कि part 2 में हम बात करेंगे स्टीरियो आइसोमर्स की, यानी कि इस Video में हम पूरे तरीके से देखेंगे स्टीरियो आइसोमर्स के बारे में और जानेंगे स्टीरियो isomerism के बारे में। तो let's begin with the stereo isomer, let's begin with the stereo isomerism, और यहां पर हम समझते हैं part 2 को लेकर स्टीरियो isomerism में। तो स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। स्ट्रक्चरल की पूरी चर्चा कर चुके हैं, अब स्टीरियो isomerism की यहां पर बात करते हैं। क्या कहता है stereo isomerism? This is due to the different relative positions of the ligands. It is of two types, geometrical isomerism and optical isomerism. Relative positions का मतलब क्या है, ध्यान से समझना। रिलेटिव पोजीशंस में सारी बातें छुपी हुई हैं। जब थ्री डी स्पेस में अरेंजमेंट बदल जाए, जब थ्री डायमेंशनल ओरिएंटेशन चेंज हो जाए, जब थ्री डायमेंशनल एंगल बदल जाए, तो ऐसी अरेंजमेंट को हम नाम देते हैं स्टीरियो अरेंजमेंट। और ऐसी अरेंजमेंट के बदल जाने से जो आइसोमर्स उत्पन्न होते हैं उन आइसोमर्स को कहते हैं स्टीरियो isomerism. जैसे याद करो मैंने पिछले Video में एक एग्जांपल दिया था कि जैसे मेरा एक स्ट्रक्चर है, तो मैं मेरा एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, मेरा एक बॉडी का स्ट्रक्चर, एक थोपड़ा है, कंधे के ऊपर रखा हुआ है, कंधे से जुड़े हुए दो भुजाएं, दो हाथ हैं, दो हाथ है, उसके नीचे पेट है, चेस्ट है, पेट है, पेट के नीचे दो टांगे, ऐसा ही स्ट्रक्चर है। अब एक स्ट्रक्चर तो यही हो गया कि भैया थोपड़ा जो है वो कंधे के ऊपर है, कंधे जो है हाथ के हाथ से कनेक्टेड है, पेट से भुजाएं और जो पैर हैं वो कनेक्टेड है, सारी चीजें आपको पता है। अब अगर मैं क्या करूं, मैं अपना एक और स्ट्रक्चर बना लूं जिसमें ये जो थोपड़ा है ये मैं 180 डिग्री एंगल पर रोटेट कर दूं। 180 डिग्री मतलब बिल्कुल पीछे की तरफ, तो ये जो थोपड़ा है ये मेरा पीछे बोर्ड की तरफ फेस करेगा और जो पीछे का ये बाल वाला एरिया है ये तुमको सामने दिखेगा। अरेंजमेंट समझ गए मेरी?
अब इसमें मैंने क्या करा, क्या कोई बॉन्ड की तोड़ा ताड़ी करी? हाँ, ये बात अलग है कि मेरी ऐसे रोटेट करने पे गर्दन मुड़कर टूट जाएगी, वो टूट सकती है, बिल्कुल टूट जाएगी, अपन कोई चुड़ैल वुड़ैल चंडाल थोड़ी ना कि मतलब गर्दन को ऐसे रोटेट कर लें, लेकिन वो चीज होगी। लेकिन कहीं मैंने कोई चीज को डिटैच नहीं किया। थोपड़ा जो अभी भी है वो अभी भी कंधे से जुड़ा हुआ है, सिर्फ अरेंजमेंट बदल गई, सिर्फ एंगल बदल गया, सिर्फ ओरिएंटेशन बदल गई। इस ओरिएंटेशन के बदलने पर जो आइसोमर डेवलप होता है उस आइसोमर को हम कहते हैं स्टीरियो आइसोमर। उस आइसोमर को हम नाम देते हैं कौन सा? स्टीरियो आइसोमर। और उस isomerism को हम बोल देते हैं स्टीरियो isomerism. उस isomerism को हम बोल देते हैं स्टीरियो isomerism. तो ये स्टीरियो आइसोमर होता है और जो फिनोमेना होता है उसको हम स्टीरियो isomerism कह देते हैं। स्टीरियो isomerism, क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ स्टीरियो isomerism का? और इसलिए इस वर्ड में स्टीरियो वर्ड आया है। स्टीरियो एक्चुअली होता है थ्री डी स्पेस। स्टीरियो का मतलब होता है थ्री डायमेंशनल स्पेस। स्टीरियो का जो मतलब होता है वो एक्चुअली होता है क्या? थ्री डायमेंशनल स्पेस। इसको अपन कहते हैं three D space, three dimensional space. अब थ्री डायमेंशनल स्पेस जैसे स्टीरियो साउंड सिस्टम्स आते हैं, सुना होगा स्टीरियो साउंड सिस्टम, इसका मतलब वो थ्री डी स्पेस में गूंजेंगे, मतलब तीनों दिशाओं में उनका साउंड ट्रैवल करेगा, थ्री डी स्पेस होता है, होता है ना। जैसे मैंने पिछले Video में भी एग्जांपल दिया था, मूवी में जो आप साउंड सिस्टम आते हैं, आप मल्टीप्लेक्सेस में जाते हो, सिनेप्लेक्सेस में मूवीज देखते हो, तो आपने देखा होगा वहां स्टीरियो साउंड होता है। स्टीरियो साउंड में थ्री डायमेंशनली साउंड सुनाई देता है। जैसे मानकर चलो मूवी में एक सीन चल रहा है और आपके राइट हैंड साइड पर किसी ने कोई आवाज दी, तो वो आवाज आपको आपके भी राइट हैंड साइड से ही सुनाई देगी, राइट साइड से ही सुनाई देगी आपको। Are you getting my point? तो राइट साइड से आप एक बार ऐसा पीछे पलट के भी देखते हो आपको ऐसा इल्यूजन टाइप का होता है, यहां से कोई आवाज तो नहीं दे रहा, लेकिन वो मूवी के हिसाब से थ्री डी साउंड सिस्टम बनाया, तो that is known as stereo sound, stereo isomer. तो बेसिकली उस आइसोमर को हम नाम देते हैं कौन सा? Stereo isomerism, stereo isomers and stereo isomerism. Clear हो गया? तो that is known as stereo isomerism. Now these there are two types of stereo isomerism. एक होता है geometrical isomerism, एक होता है ऑप्टिकल isomerism. आपके पास दो आइसोमेरिज्म्स होते हैं, एक होता है geometrical isomerism, एक होता है ऑप्टिकल isomerism. ये दोनों में क्या होता है, ये दोनों लगभग लगभग वैसे ही हैं जैसे हम लोगों ने ऑर्गेनिक में पढ़े थे, बस नेचर ऑफ बॉन्डिंग बदल जाएगी। ऑर्गेनिक में अगर आपने याद करो, आपने इलेवेंथ क्लास में दोनों आइसोमर्स पढ़े हैं, हालांकि मैं ये मानकर ही पढ़ाऊंगा कि वो आपने नहीं पढ़े, लेकिन अगर आपने पढ़े हैं तो वो आप रिलेट कर सकते हो, वैसे ही आइसोमर्स यहां पर हैं। बस वही सिस और ट्रांस का जो फॉर्म आपने ज्योमेट्रिकल में पढ़ा था, डेक्स्ट्रो और लेवो का जो फॉर्म आपने ऑप्टिकल में पढ़ा था वही सारे फॉर्म आपको यहां पर मिलने हैं, उसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। तो आगे देखेंगे यहां पर सबसे पहले स्टार्टिंग होगी भैया geometrical isomerism से। Let's begin with something called geometrical isomerism, और geometrical isomerism को समझते हैं। तो geometrical isomerism में क्या होगा? Geometrical isomers differs in the spatial distribution of atoms or groups about the central atom or atom in polynuclear compounds. Geometrical isomers differ करते हैं स्पेशल अरेंजमेंट, स्पेस के अरेंजमेंट को ऑफ एटम्स और groups about the central atom, या फिर पॉलीन्यूक्लियर कंपाउंड्स में जो एटम होता है उसके अराउंड। जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स आपको डबल बॉन्ड के अराउंड दिखता था organic chemistry में, organic chemistry में भी वही होता था, स्पेशल अरेंजमेंट बदल जाएगा around the double bond, around the double bond. यहां पर बस वो अराउंड द सेंट्रल एटम होगा। सेंट्रल एटम का अराउंड जो लिगेंड्स हैं उनका थ्री डी स्पेस में अगर अरेंजमेंट बदल जाए, थ्री डी स्पेस में कैसे, मतलब कोई एक एंगल से आ रहा है तो वो एंगल बदल जाए, कोई एक पर्टिकुलर प्लेन से आ रहा है तो वो प्लेन बदल जाए, मतलब वो लिगेंड दूसरी प्लेन से आ जाए, तो ऐसे अरेंजमेंट से, ऐसे अरेंजमेंट से जो आइसोमर उत्पन्न होगा उसे हम geometrical आइसोमर कहेंगे। मतलब ऐसा नहीं होगा कि लिगेंड और मेटल का बॉन्ड तोड़कर बोल दिया भैया लिगेंड और मेटल का बॉन्ड अब इस लिगेंड और मेटल का बना दो, मतलब पहले लिगेंड किसी और मेटल को लोन पेयर डोनेट कर रहा था, बाद में किसी और को करेगा, ऐसा नहीं होगा। ये तो फिर स्ट्रक्चरल का केस हो गया। लिगेंड जिस मेटल को डोनेट कर रहा है, दोनों कंपाउंड जो आप आइसोमर्स बोलोगे एक दूसरे का, दोनों कंपाउंड्स में लिगेंड सेम मेटल एटम को, same ligand same metal atom को लोन पेयर डोनेट कर रहा है, same ligand same metal atom को लोन पेयर डोनेट कर रहा है, लेकिन अरेंजमेंट बदल कर कर रहा है, एंगल बदल कर कर रहा है, स्पेशल अरेंजमेंट चेंज करके कर रहा है, तो इस वजह से वहां पर जो आइसोमर पैदा होगा that is known as stereo isomer, geometrical isomer. Stereo isomer की कैटेगरी geometrical आइसोमर समझेंगे यहां पर। Those complexes in which the identical two ligands occupy adjacent positions to each other or opposite to each other, cis or trans respectively, are able to show this type of isomerism. Identical two ligands मतलब समझना इस बात को, जैसे ML4 टाइप है, ML4 टाइप है। अब ML4 का मतलब क्या है? ML4 का मतलब यह है कि एक मेटल है सेंट्रल मेटल और चार लिगेंड्स उसको घेर कर खड़े हुए हैं, फोर लिगेंड्स, तो ये हो गया ML4 टाइप. तो आपके पास एक सेंट्रल मेटल एटम होगा, एक सेंट्रल मेटल एटम होगा और चार लिगेंड्स इसको घेर कर खड़े होंगे। Although those ligands will be unidentate, फिलहाल मैं उनको यूनिडेंटेट मान रहा हूं, लेकिन अब इसमें दो केसेस बन सकते हैं। या तो दो जो चारों लिगेंड्स हैं उसमें दो दो लिगेंड्स का पेयर है, मतलब दो लिगेंड सेम हो गए, दो लिगेंड अलग हो गए, मतलब दो लिगेंड कोई सेम होंगे, दो लिगेंड्स अलग होंगे, अलग अलग पेयर बन गए, पेयर ऑफ लिगेंड्स। तो उसमें जो सेम लिगेंड्स है वो एडजेसेंट हो सकते हैं या जो सेम लिगेंड्स है वो ऑपोजिट हो सकते हैं। आपके पास दो नेचर बनेंगे, सेम लिगेंड्स या तो एकदम एडजेसेंट हो सकते हैं या फिर जो सेम लिगेंड्स है वो एक दूसरे के ऑपोजिट हो सकते हैं। यहां पर दो केसेस बनेंगे। जैसे मानकर चलते हैं, हम इसको टाइप बना लेते हैं थोड़ी देर के लिए M A two B two type, M A two B two type, ये हो गया M A two B two type. A भी आपका यूनिडेंटेट है और बी भी आपका यूनिडेंटेट है, ए भी आपका यूनिडेंटेट है, बी भी यूनिडेंटेट है, दोनों एक एक लोन पेयर डोनेट करेंगे। ए भी आपका सिंगल लोन पेयर डोनेट करेगा, बी भी आपका सिंगल लोन पेयर डोनेट करेगा, तो it will become M A two B two type, M A two B two type, ये M A two B two type हो गया। अब इसमें अगर हम देखें M A two B two type में, तो यहां पर दोनों ए जो हैं वो एक दूसरे के एडजेसेंट हो सकते हैं या फिर एक केस हो सकता है जिसमें ए एक दूसरे के ऑपोजिट हो। पहले मैं एडजेसेंट वाला बना देता हूं ताकि आपको एडजेसेंट वाला बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। मान लो ये रहा आपके पास मेटल, मान लो ये रहा आपके पास ए, मान लो ये रहा आपके पास ए, ये रहा आपके पास बी और ये रहा आपके पास बी। स्क्वायर प्लेनर की ज्योमेट्री है, फिलहाल मैं ये लेकर चल रहा हूं, ये स्क्वायर प्लेनर है, मतलब एक ही प्लेन में आपका पूरा कॉम्प्लेक्स है, एक ही प्लेन में आप ये कह दो कि आपका पूरा कॉम्प्लेक्स है, और जब एक ही प्लेन में पूरा कॉम्प्लेक्स है तो स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा ये। अब आप देखो कि आपको ए ए जो है वो एक तरफ मिल रहा है और बी बी एक तरफ मिल रहा है, मतलब ए ए और B B are adjacent to one another. लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर आप यहां देखोगे तो यहां पर they will be opposite to one another, opposite to one another, मतलब यहां पर आपके पास मेटल हो गया एम, ये हो गया आपका ए, यहां से आपका हो गया ये ए, ये ए, ये ऑपोजिट आ गए, यहां से चला गया आपका बी, यहां से आ गया आपका बी, ये तो ये ऑपोजिट आ गए। तो ये एक अरेंजमेंट है, कोई बॉन्डिंग हमने चेंज नहीं करी, हमने सिर्फ बॉन्डिंग का एंगल बदला है। पहले ए एम से कनेक्टेड था, दोनों ए एम से कनेक्टेड थे, दोनों बी एम से कनेक्टेड थे, अभी भी ये दोनों ए मेटल को ही अपना लोन पेयर, उसी मेटल को लोन पेयर देना है, ये दोनों बी भी उसी मेटल को अपना लोन पेयर दे रहे हैं, लेकिन क्या बदला, उनका आने का जो एंगल था, जो थ्री डी स्पेस में अरेंजमेंट था, वो बदल गया। पहले दोनों ए एडजेसेंट होकर उसको लोन पेयर डोनेट करते थे, अभी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में डोनेट कर रहे हैं। पहले वो एडजेसेंट डोनेट करते थे, अभी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में डोनेट कर रहे हैं। ये चीज होती है आपका। तो M A two B two, ये फिर M A two B two, M A two B two, M A two B two, दोनों M A two B two है, लेकिन एक में वो एडजेसेंट है, एक में वो ऑपोजिट है, एक में वो एडजेसेंट है, एक में वो ऑपोजिट है। जिसमें एडजेसेंट होंगे उसको हम सिस फॉर्म कह देंगे, जिसमें वो एडजेसेंट होंगे उसको हम सिस फॉर्म कह देंगे और जिसमें वो ऑपोजिट होंगे उसको हम ट्रांस फॉर्म कह देंगे। एज सिंपल एज दैट। तो आपके पास एक सिस आइसोमर बन गया, एक ट्रांस आइसोमर बन गया। ये सेम आइसोमर्स आपने इलेवेंथ क्लास के ऑर्गेनिक में भी देखे थे, हालाँकि मैं ये मानकर चलूँगा कि नहीं देखे थे, बट जिन लोगों ने देखे, जिन बच्चों को वो, वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर पता है, वो कहीं ना कहीं ये सोचेंगे कि यार ये कुछ अलग है, यहां कुछ कंफ्यूजन हो जाएगी। तो मैं बता दूं कुछ अलग नहीं है, बस अंतर इतना है कि वहां जो डबल बॉन्ड के अराउंड तुम देखते थे वो यहां इस मेटल के अराउंड होने लगेगा। As simple as that. Ultimately ये आपके दो चीजें बनेंगी। तो ये बहुत सिंपल सी कहानी है। एक बार फिर से इसको थोड़ा सा स्ट्रेट बना देते हैं क्योंकि कई बच्चों को दिख नहीं रहा होगा, समझ नहीं आ रहा होगा। तो यहां पर देखेंगे ये रहा आपके पास एम, यहां से आपका ए एक डोनेट कर रहा है लोन पेयर, तो यहां एडजेसेंट पोजीशन से ही दूसरा ए भी डोनेट कर रहा है लोन पेयर। ये यहां से आपका बी डोनेट कर रहा है लोन पेयर, यहां से ये बी डोनेट कर रहा है लोन पेयर, ये तो यहां से ये चीज हो जाती है आपकी, ये आपको मिलता है। तो this is what we are having as M A two B two. इसको अगर हम देखें, इसको हम देखें यहां पर, तो ये हो गया आपका, ये रहा एम, ए के ऑपोजिट से ए जाएगा, बी के ऑपोजिट से बी आएगा, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा, ठीक है। तो ये आपका बन गया, ये ट्रांस, ये वाला ट्रांस और ये वाला सिस, ये वाला ट्रांस और ये वाला सिस, ये वाला ट्रांस और ये वाला सिस। तो ट्रांस और सिस दो फॉर्म हो गए। इस पर हम टाइप्स पे भी तो अभी बात करेंगे, एग्जाम्पल्स को लेकर भी बात करेंगे, सारे आइसोमर्स के एग्जाम्पल को लेकर बात करेंगे, but this is the just the sample to show how geometrical isomers work. इस तरीके से ज्योमेट्रिकल आइसोमर काम करता है और ज्योमेट्रिकल आइसोमर देखने में आता है, ये एक सैंपल है उसका। अभी चर्चा करेंगे एग्जाम्पल और टाइप के साथ, पहले इसका स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आगे बात करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे। अब आगे देखते हैं इसको, तो अब एग्जाम्पल के साथ सारी चीजें समझेंगे, ठीक है। थोड़ी और बात करते हैं यहां पर। Now this isomerism can not be exhibited by coordination compounds having two और थ्री कोऑर्डिनेशन। जिनका कोऑर्डिनेशन नंबर दो या तीन होगा उनसे आप ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स नहीं देखने को मिलेगा, उनसे आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं दिखाई देगा, क्योंकि दो और तीन में आप स्पेशल अरेंजमेंट कुछ नहीं बदल सकते, क्योंकि दो होंगे तो 180 डिग्री पे होंगे, ज्यादा हुए तो वो ऐसे चेंज हो जाएंगे, तो वो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि दोनों लिगेंड सेम हुए तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है, क्योंकि there is no such adjacent position and there is no such opposite position.
ठीक है ना। तो कंपैरेटिवली कोई अलग पोजीशंस नहीं है, दोनों एक ही पोजीशंस पर रहेंगे। तीन में भी एंगल 120 डिग्री बनेगा, तो जब 120 डिग्री बनेगा तो वहां पर एक ट्रायंगल बनेगा, ट्राइगोनल प्लेनर टाइप का एक ट्रायंगुलर एंगल बनेगा, तो वहां पर भी आपको एज सच कोई अरेंजमेंट में बदलाव नहीं मिलेगा, ठीक है। तो थ्री डी स्पेस अरेंजमेंट वहां पर भी नहीं होगा। चार कोऑर्डिनेशन नंबर से आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर मिलना चालू होते हैं, लेकिन चार में भी मैं बता दूं दो टाइप की ज्योमेट्री देखने को मिलती है, एक टेट्राहेड्रल और एक स्क्वायर प्लेनर। टेट्राहेड्रल में आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स नहीं देखने को मिलेंगे क्योंकि टेट्राहेड्रल सिमेट्रिकल है। सिमेट्रिकल इन द सेंस उसके हर प्लेन में इक्वल एंगल से है, तो अगर वो आप ओरिएंटेशन चेंज भी करोगे तो उसमें अंतर नहीं पैदा हो पाएगा, क्योंकि उसमें हर पोजीशन कह लो एडजेसेंट है और कोई ऑपोजिट पोजीशंस नहीं है, क्योंकि सब एक दूसरे के बगल में एज सच लगे हुए हैं 109 डिग्री 28 मिनट के एंगल पे। तो टेट्राहेड्रल में कोई चेंजेस नहीं है। सिर्फ स्क्वायर प्लेनर जो ज्योमेट्रीज होती हैं कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में, जो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्रीज होती है वही आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर दिखा सकती है, वही ज्योमेट्रिकल आइसोमर दिखाएंगे। तो as if now, as if now 2 और 3 कोऑर्डिनेशन नंबर्स वाले जो ज्योमेट्रीज होंगी they will not show this isomer, as it is not possible to have more than a single arrangement of ligands, as it is not possible to have a more than a single arrangement of ligands, क्योंकि आपने अगर लिगेंड बदल भी दिए तो वो एक ही अरेंजमेंट माना जाएगा, उसमें कोई पॉसिबिलिटी नहीं है दो या तीन में। In space around the central ion in these cases, geometrical isomers with respect to the metal has also of been found among tetrahedral complexes of type has also not been found, sorry, it is not been found, it should be not been found among tetrahedral complexes of type MA4 or MA3B because all the four ligands are equidistant from each other. तो ये कोऑर्डिनेशन नंबर 2 में देखने को नहीं मिलेगा, कोऑर्डिनेशन नंबर 2 में देखने को नहीं मिलेगा, कोऑर्डिनेशन नंबर 3 में भी देखने को नहीं मिलेगा, coordination number 4 with tetrahedral complex, tetrahedral में भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि सब मैंने कहा ना बराबर डिस्टेंस पर है, बराबर प्लेन में डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो टेट्राहेड्रल में भी देखने को नहीं मिलेगा। और कोऑर्डिनेशन नंबर 4 स्क्वायर प्लेनर में तो 100% देखने को मिलेगा, क्योंकि स्क्वायर प्लेनर में आपके पास दो पोजीशंस आती है, एक एडजेसेंट और एक ऑपोजिट, तो स्क्वायर प्लेनर में तो 100% आपको देखने को मिलेगा, स्क्वायर प्लेनर में तो 100% आपको देखने को मिलेगा। तो ये स्क्वायर प्लेनर में आपको देखने को मिलेगा। This is what we are having. So this is MA4 और MA3B, MA4 और MA3B, ये आपको देखने को मिलेगा। Now only square planar and octahedral complexes shows this type of isomers. तो सिर्फ स्क्वायर प्लेनर और ऑक्टाहेड्रल जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है वो तो दिखाएगा ही, उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। हालांकि उसमें सिस ट्रांस का फॉर्म ना आते हुए फेशियल और मेरिडियोनल पार्ट आ जाएगा, लेकिन वो पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा किसमें, 6 कोऑर्डिनेशन नंबर में। 4 में तो देखने को मिलेगा स्क्वायर प्लेनर में, टेट्राहेड्रल में नहीं मिलेगा, स्क्वायर प्लेनर में मिलेगा। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में भी आपको ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में देखने को 100% मिलेगा। एग्जाम्पल के साथ चर्चा करते हैं, एग्जाम्पल के साथ इसका डिस्कशन करते हैं। स्टार्ट करते हैं आगे एग्जाम्पल के साथ। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं पार्ट का। ओके, इसके आगे अब हम डिस्कशन करते हैं, यहां पर समझते हैं इसके आगे। नाउ सबसे पहले हम लोग देखते हैं cis trans isomer in square planar complexes. Square planar complexes में सबसे पहला डिस्कशन होगा स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस में। स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस में तो डिस्कशन करते हैं cis trans isomers in square planar complexes. यहां पर देखेंगे any complex of the type M A two B two can exist in cis trans form. They can exist in cis trans form M A two B two. इसका ही मैंने एग्जांपल दिया था आपको सबसे पहले, अगर आपने देखा होगा तो इसका ही एग्जांपल मैंने सबसे पहले दिया था M A two B two type का, ए टू बी टू टाइप का, इसी का मैंने एग्जांपल आपको दिया था। तो ये M A two B two type है, सिस ट्रांसफॉर्म, सिस ट्रांसफॉर्म। यहां पर समझेंगे इस बात को। ये रहा एम, ए के बगल में ए बैठा हुआ है, बी के बगल में बी बैठा हुआ है, या ऐसा कह लो कोई भी सेम लिगेंड ऑपोजिट नहीं है। ए के सामने ए नहीं है, बी है, ए के सामने ए नहीं है, बी है। समझ में आ रहा है? तो जब भी कोई सेम लिगेंड ऑपोजिट ना हो तो यह हमेशा सिस फॉर्म होगा, दिस इज सिस फॉर्म। और अगर सेम लिगेंड्स ऑपोजिट हो, ए के सामने ए है, बी के सामने बी है, तो यह आपका ट्रांसफॉर्म, ये आपका ट्रांसफॉर्म होगा। तो ये हो गया आपका सिस फॉर्म, ये हो गया आपका transform, as simple as that. यही मैंने एग्जांपल दिया था आपको, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। अ, अभी एग्जांपल प्रॉपर लेंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, उसमें हम लोग देखेंगे, उसमें हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलो एग्जांपल देखते हैं। Dichloro diamine platinum 2, dichloro, dichloro diamine platinum 2, मतलब आपके पास प्लैटिनम होगा पीटी, डाइअमाइन होगा NH3 whole twice, NH3 का whole twice, NH3 whole twice, dichloro मतलब Cl2 आपके पास होगा, तो PT NH3 whole twice Cl2, ये आपका हो गया diamine dichloro platinum 2, platinum 2 can exist as under. कैसे एग्जिस्ट करेगा समझेंगे इस बात को। प्लैटिनम आपने लिखा, क्लोरीन और क्लोरीन एडजेसेंट है, NH3 और NH3 adjacent है, देख लो स्क्वायर प्लेनर है पहली बात तो। और याद रखना सर हमें कैसे पता चलेगा स्क्वायर प्लेनर है कि टेट्राहेड्रल है, क्योंकि ML4 का जब टाइप आएगा, जब मेटल और चार लिगेंड आएंगे तो वहां पर दो ज्योमेट्री पॉसिबल है। एक एक ही प्लेन में स्क्वायर बन सकता है आपका, एक ही प्लेन में पूरा स्क्वायर होगा एक, दूसरा आपका टेट्राहेड्रल हो सकता है, दूसरा आपका टेट्राहेड्रल हो सकता है, ठीक है। तो वो हमें कैसे पता चलेगा, मैं बता दूं। स्क्वायर प्लेनर के लिए अगर आपको ज्योमेट्री चाहिए स्क्वायर प्लेनर, तो स्क्वायर प्लेनर के लिए हमेशा जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो dsp2 होगा, वो हाइब्रिडाइजेशन dsp2 होगा। मतलब अगर सेंट्रल मेटल एटम का हाइब्रिडाइजेशन dsp2 आ रहा है तो वो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री बनाएगा, और अगर वो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बना रहा है, अगर वो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बना रहा है तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में उसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 आएगा। तो अगर वो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री बना रहा है तो it means उसका जो हाइब्रिडाइजेशन है that will be sp3, उसका जो हाइब्रिडाइजेशन है that will be sp3। तो आपके पास हाइब्रिडाइजेशन से पता चलेगा कि कौन सी ज्योमेट्री है। अब हाइब्रिडाइजेशन के लिए हमें वीबीटी तक का वेट करना पड़ेगा, ये बात कंफर्म है, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन का कंसेप्ट आपको वीबीटी के बाद ही आएगा। तो आइसोमर्स आप तभी डिफाइन कर पाओगे कि टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है या स्क्वायर प्लेनर है। लेकिन अगर, अगर टेट्राहेड्रल हुआ तो, तो आइसोमर्स की कोई बात ही नहीं करनी, geometrical आइसोमर्स की बात नहीं करनी। अगर आपको स्क्वायर प्लेनर मिल गया तब क्या करना है, तब हम उसके आगे की बात कर रहे हैं। तो स्क्वायर प्लेनर में आपके दो कंपोनेंट बनेंगे, एक बनेगा सिस, एक बनेगा ट्रांस। सिस कब बनेगा? जब दोनों सेम लिगेंड्स, कोई भी दो सेम लिगेंड, दो, दो सेम लिगेंड्स ऑपोजिट ना हो, सेम एडजेसेंट पोजीशन पे हो। और ट्रांस कब बनेगा? जब सेम लिगेंड्स ऑपोजिट हो, जब सेम लिगेंड्स ऑपोजिट हो तब वो बनेगा अपना ट्रांस। क्लियर हो गया? तो this is cis and trans, ये मेन चीज है। तो remember, square planar complexes of the type MAA2, MA4, MA3B, MAB3 do not show this isomerism since all possible spatial arrangement for any of these complexes are identical. ये भी सही है, सारे स्क्वायर प्लेनर्स हो वो भी नहीं है। मैंने सिर्फ आपको एक टाइप दिया था जिसका एग्जांपल दिया था स्क्वायर प्लेनर में MA2B2। कौन सा टाइप? MA2B2, सिर्फ यही देगा जहां A और B, जहां A और B दोनों आपके यूनिडेंटेट लिगेंड्स होंगे, दोनों आपके यूनिडेंटेट लिगेंड्स होंगे, जहां A और B दोनों आपके यूनिडेंटेट लिगेंड्स होंगे तो वो MA2B2 आपको दिखाई देगा। A और B both will be your unidentate ligands, A और B दोनों आपके यूनिडेंटेट लिगेंड्स होंगे तो वो आपको बेसिकली दिखाई देगा। सिर्फ अगर आप बोलो MAA2 दिखाई दे जाए, AA2 आप समझना एक ही लिगेंड है A, लेकिन इट्स अ बाइडेंटेट और उसके दो मॉलिक्यूल्स ले लिए, तो आप सोचो ये MAA2 आपको दिखाई देगा, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स तो बनाएगा, लेकिन ये आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं बनाए, बनाकर देगा, तो ये आपको नहीं देगा। जहां पर आपको ए ए जो होगा वो बाइडेंटेट लिगेंड होगा, ठीक है। उसके अलावा मैं बता देता हूं एम ए थ्री बी, जहां पर अगेन ए और बी यूनिडेंटेट लिगेंड होंगे, यूनिडेंटेट लिगेंड होंगे, यहां पर भी आपको वो चीज दिखाई नहीं देगी, ठीक है। M A B three, A B three मतलब ए लिगेंड जो है वो एक ही बार है यूनिडेंटेट, लेकिन बी तीन बार है, उसमें भी आपको दिखाई नहीं देगी। इसमें भी ए और जो बी है वो आपके यूनिडेंटेट लिगेंड है, उसमें भी नहीं दिखाई देगा। और एम ए फोर जहां पर ए आपका यूनिडेंटेट होगा उसमें भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि यहां पर ए आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है तो आपका उसमें भी नहीं दिखाई देगा। तो ये जितने भी टाइप्स हैं, ये जितने भी टाइप्स हैं, इनमें आपको वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। ए ए टू में, ए थ्री बी में, ए बी थ्री में, ए फोर में, जहां ए बी यूनिडेंटेट है नीचे के तीन में और यहां ए ए बाइडेंटेट है, यहां पर आपको कहीं नहीं दिखाई देगा, क्योंकि यहां पर अगर आप पोजीशन चेंज भी करोगे तो वो पोजीशंस आइडेंटिकल ही होगी, वो पोजीशंस बिल्कुल सेम ही आएगी। तो वहां पर कभी आप नहीं कह सकते कि ये वाला फॉर्म सिस है या ये वाला फॉर्म ट्रांस है, आपके ये सभी ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स रहेंगे। तो ये सारे ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं, सिर्फ एक ही टाइप है M A two B two, जहां ए और बी दोनों यूनिडेंटेट है और दोनों ये जो ज्योमेट्री है यहां पर आपको M A two B two बना रहा है, which is square planar and tetrahedral, square planar and tetrahedral. तो यहां पर डी एस पी टू बन रहा है, टेट्राहेड्रल में एस पी थ्री बन रहा है, ठीक है ना। उसमें भी टेट्राहेड्रल नहीं होगा, स्क्वायर प्लेनर होगा, ठीक है ना। ये बात याद रखना, ये नहीं दिखाएगा, ये भी नहीं दिखाएगा, सिर्फ ये दिखाएगा, वो भी इसी टाइप का, सिर्फ इसी टाइप का। और कैसे पता चलेगा स्क्वायर प्लेनर है कि टेट्राहेड्रल है? हाइब्रिडाइजेशन से। अगर डी एस पी टू है तो स्क्वायर प्लेनर 100% M A two B two हुआ तो ज्योमेट्रिकल दिखाएगा। अगर एस पी थ्री हुआ तो सोचो ही मत, किसी भी टाइप का होगा, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी, कभी भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं दिखाएगा। इंपॉर्टेंट है, ये चीज समझ में आई? तो यही चीज हमने यहां पर समझी और बहुत डिटेल में यहां पर देखी है। स्क्रीनशॉट लेंगे, अगले पार्ट पर हम चलेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे हम। तो क्लियर हो गया ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स की कंडीशन अगर क्लियर है ना तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स को आइडेंटिफाई करना आसान होगा, क्योंकि क्वेश्चन क्या आएगा, exhibit the isomers shown by this compound. आपको उसके आइसोमर बनाने होंगे, तो आप उसके आइसोमर तब बना पाओगे जब आपको उसकी कंडीशन पता हो कि यार ये ये कंडीशन है, इस पर ये ये आइसोमर बनता है। वो कंडीशन अगर बहुत क्लियर होगी तो आप आइसोमर बना लोगे, ठीक है। चलो समझेंगे, यहां पर समझेंगे नाउ। अब देखो In a complex of the type M A two B C, यहां पर बदल दिया, यहां पर भी देखो होगा एम ए टू बी सी भी दिखाएगा, ए टू बी टू तो दिखाएगा, ए टू बी सी भी दिखाएगा। कैसे दिखाएगा दे-, देखो, also there are cis and trans isomers. Example, इसमें दो लिगेंड सेम है ना, ए टू, तो बस ये एडजेसेंट भी हो सकते हैं और ये ऑपोजिट भी हो सकते हैं। अगर जिसमें एडजेसेंट हुए वो सिस, जिसमें ऑपोजिट हुए वो trans, as simple as that. बस ये अंतर रखना है। तो सिस और ट्रांस 100% इसमें भी देखने को मिलेगा। तो यहां पर क्या होगा, P T N H T whole twice C L N O two, ये आपका कॉम्प्लेक्स है। M A to B C का टाइप है, again M A to B C भी दिखाएगा, तो यहां लिख लेते हैं M A to B C भी दिखाएगा, प्रोवाइडेड स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स हो तो। स्क्वायर प्लेनर, टेट्राहेड्रल नहीं होना चाहिए। ए टू बी सी में टेट्राहेड्रल भी हो सकता था, बट टेट्राहेड्रल नहीं होना चाहिए, स्क्वायर प्लेनर होना चाहिए। और ए और बी दोनों यहां पर यूनिडेंटेट लिगेंड होंगे, यूनिडेंटेट लिगेंड, ठीक है। एग्जांपल है P T N H three whole twice C L N O two. Clear? देखो एन एच थ्री और एन एच थ्री एडजेसेंट है अगल बगल में, N O, N O two और सी एल तो चलो ठीक है, एन सेम लिगेंड एडजेसेंट है, ऑपोजिट में नहीं है, इसके ऑपोजिट में सी एल है, इसके ऑपोजिट में एन ओ टू है, तो ये सिस हो गया। लेकिन अगर एन एच थ्री के ऑपोजिट में एन एच थ्री आ गया, अगर एन एच थ्री के ऑपोजिट में एन एच थ्री आ गया तो इसका मतलब this will be your trans, ये आपका ट्रांस हो जाएगा। एन एच थ्री के सामने एन एच थ्री है, दोनों एक दूसरे के आमने सामने, तो ये आपका ट्रांस हो जाएगा। एन एच थ्री के बगल में एन एच थ्री है, सिस हो जाएगा। Same ligand adjacent to one another cis, same ligand opposite to one another trans. Same ligand adjacent to each other cis, same ligand opposite to one another trans. बस बाकी बी और सी तो डिफरेंट लिगेंड्स है तो उनकी कैटेगरी हमें डिफाइन करनी नहीं है, लेकिन ये हमें यहां पर देखने को मिलता है, ये हमें देखने को मिलता है। तो ये आपका बी ऑप्शन हो गया, ये आपका सेकंड पार्ट हो गया। In a complex of the type M A two B C also there are cis and trans isomer, P T N H T whole twice C L N O two can exist as, इस तरीके से एग्जिस्ट करेगा। क्लियर हो गया, ये आपका सेकंड पार्ट है, इसको स्क्रीनशॉट लेंगे, इसके बाद हम आगे चलेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे इस पार्ट का। ओके, तो यहां पर ये पार्ट क्लियर हो गया। Let's move to different compound. अब अगर चारों लिगेंड डिफरेंट हुए तो ये तो सबसे बेस्ट कंडीशन हो गई। अगर चारों लिगेंड डिफरेंट हुए, मानकर चलो आपके पास एक complex of the type M A B C D, चारों लिगेंड डिफरेंट हुए, 100% ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर देगा। हालांकि इसमें कोई सिस ट्रांस बेसिकली नहीं हो सकता क्योंकि चारों लिगेंड डिफरेंट हैं, लेकिन फिर ये थ्री ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स देगा। तो M A B C D, जहां पर ए, बी, सी और डी ये सभी यूनिडेंटेट लिगेंड है, ये सभी यूनिडेंटेट लिगेंड है। तो ए बी सी डी चारों अगर यूनिडेंटेट लिगेंड हो गए तो ये 100% आपको क्या देगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमर देगा, और वो भी एक नहीं तीन देगा, मतलब दो नहीं तीन देगा। तीन कैसे देगा मैं बता देता हूं। आप एक को फिक्स कर दो, आप एक को फिक्स कर दो, यहां बना रहा हूं मैं, जैसे मानकर चलो ये मेटल है, आपने एक ही पोजीशन को फिक्स कर दिया, ये लिखा बी, ये लिखा सी और ये लिखा डी, ठीक है, ठीक है, एक ही position fix, B C D आपने लिखा। अब क्या करो, एक एक बार बी सी डी को रोटेट कर दो, मतलब ऐसे कंपाउंड्स मिले आपको जिसमें बी सी डी की पोजीशंस बदलती हुई जाए, और कैसे बदलती हुई जाएंगी, रोटेट करती हुई जाएंगी। तो यहां पर क्या होगा, एम, ये लिखा ए, बी की जगह यहां इसको क्लॉकवाइज रोटेट कर देते हैं, तो यहां हो गया डी, यहां हो गया बी और यहां हो गया सी, तो ये डी, बी और सी, ये आपका एक और कॉम्प्लेक्स, ये दूसरा कॉम्प्लेक्स। और तीसरे में आप क्या करोगे, एम, ए को यहीं रखोगे, यहां पर आपका फिर रोटेट, तो ये हो गया सी, ये हो गया डी और ये हो गया बी, तो सी, डी और बी, ये आपका एक और कॉम्प्लेक्स, ये आपका एक और कॉम्प्लेक्स। समझ में आया? तो आपने यहां पर क्या करा, एक, एक लिगेंड को आपने एज इट इज रखा ए को, ये एज इट इज रखा ए को, ये एज इट इज रखा ए को, और बाकी जगह की पोजीशंस को रोटेट करते हुए चले गए। तो बी सी डी, फिर डी बी सी, फिर सी डी बी, ऐसे रोटेट कर दिया। तो ऐसे ये तीनों एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स कहलाने लगेंगे। ऐसे में ये तीनों एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स कहलाने लगेंगे। तो this isomer will be considered as geometrical isomer, geometrical isomer. तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर हो गए, एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर हो गए, as simple as that. Clear हो गया ज्योमेट्रिकल आइसोमर, क्लियर हो गया? ये समझना बहुत जरूरी है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर। तो यहां पर हो गया हमारे पास एम, ये ए, ये डी, ये बी और ये सी, ये तो तीनों आपके ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हो गए। कंसेप्ट क्लियर है ज्योमेट्रिकल आइसोमर का? तो देखो इसका एग्जांपल दिया हुआ है आपको, पीटी, पिरिडीन, अमाइन, ब्रोमो और क्लोरो। ठीक है, आपने अमाइन की पोजीशन को फिक्स कर दिया, आप किसी भी लिगेंड को कर सकते थे बट आपने अमाइन को कर दिया यहां पे जो इनने दिया है।
इस तरफ पिरिडीन, फिर Br, फिर Cl, फिर रोटेट हो गया, पिरिडीन यहीं रहा, Br और Cl ने पोजीशन एक्सचेंज कर ली, तो Br Cl ने पोजीशन एक्सचेंज कर ली, फिर Cl यहां चला गया, Br यहां चला गया, पिरिडीन यहां आ गया, ये पिरिडीन यहां आ गया। इस तरीके से आपको ये ज्योमेट्री मिल गई। तो यहां पर आपके पास दिख रहा है आपको सबने पोजीशन चेंज करी, लेकिन NH3 की पोजीशन वही रही। एक बार सबको ये पोजीशन मिली, पिरिडीन को यहां मिल गई, फिर यहां पर Cl को मिल गई, मतलब Cl यहां चला गया जबकि Cl यहां था, Br यहां आ गया, फिर Cl, अ, यहीं रह गया, पिरिडीन और Br ने पोजीशन चेंज कर ली, तो पिरिडीन Br ने पोजीशन चेंज। एक लिगेंड फिक्स रहेगा, बाकी लिगेंड्स अपनी क्या कर रहे हैं, उसके मुकाबले पोजीशंस को एक्सचेंज कर रहे हैं। तो तीन पोजीशंस तीन बार एक्सचेंज की जा सकती है, इसका मतलब यहां पर तीन आइसोमर बनेंगे, तो ये तीन आइसोमर बन गए। ये भी आपका क्या होगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमर का टाइप होगा, तो ये भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर देगा, इसके पीछे वाला M A two B C भी देगा, और इसमें तो हमने डिस्कस किया था स्क्वायर प्लेनर्स में M A two B two भी देगा। ये सब स्क्वायर प्लेनर है हालांकि, लेकिन A two B two, A two B C और ए बी सी डी, ये तीन तो आपके आइसोमर्स बन रहे हैं, which is called as geometrical isomer. एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इस वाले पार्ट का भी, फिर आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, स्क्रीनशॉट लेंगे। Okay done, let's move ahead, अगले पार्ट पर चलते हैं, अगले पार्ट को यहां पर देखते हैं। अगला पार्ट क्या कहता है, The geometrical isomerism can also occur in square planar complexes if the chelate group is not symmetrical. अगर chelate group is symmetrical नहीं है तो geometrical isomer square planar complexes में भी दिख सकता है, अगर चीलेटिंग ग्रुप सिमेट्रिकल नहीं है तो। मतलब स्क्वायर प्लेनर में एक और केस आ सकता है, मतलब ये चीलेटिंग लिगेंड की बात है। एग्जाम्पल कॉम्प्लेक्स ऑफ ग्लिसीन। अब ग्लिसीन का जो कॉम्प्लेक्स है वो NH2CH2COH होता है, और ये बाइडेंटेट लिगेंड होता है जो चीलेटिंग इफेक्ट करता है, क्योंकि नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है और COH का बेसिकली जो आयन होगा ऑक्सीजन, वो आयन भी डोनेट कर सकेगा, वो आयन भी डोनेट कर सकेगा मेटल एटम को, वो आयन भी डोनेट कर सकेगा मेटल एटम को, मेटल एटम को, तो वो डोनेट करेगा। And platinum PT, diglycinate, this is diglycinate ion, तो पीटी डाइग्लिसिनेट, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। Complex of glycine and platinum, that is PT G L Y whole twice, G L Y is diglycinate ion, और ये प्लैटिनम है, तो प्लैटिनम बीच में है और डाइग्लिसिनेट है। अब तुम देखो इसमें दोनों डोनर एटम्स डिफरेंट है, मतलब अगर ग्लिसिनेट आयन की बात करोगे तो CH2 बीच में है, यहां पर है आपका NH2, यहां पर है आपका COO negative. अब क्या होगा, एक ये लोन पेयर अपना डोनेट करेगा, एक लोन पेयर ये डोनेट करेगा, ऑक्सीजन डोनेट करेगा मेटल को। तो पहली बात तो क्लोज रिंग बना लेगा, और क्लोज रिंग बना लेगा तो it will be called as a chelating part, it will be called as a chelating part. ये क्लोज रिंग बना लेगा मेटल, तो ये मेटल आपको क्लोज रिंग बना लेगा, this is M.
ये M हो गया, क्लोज रिंग बना लेगा, ठीक है। तो ये आपका एक चीलेटिंग इफेक्ट हो जाएगा। लेकिन इसमें जब हम दो आयन लेंगे तो नाइट्रोजन के सामने अगर नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन के सामने अगर ऑक्सीजन है, मतलब यहां पर हमने बना दिया CH2, यहां पर हमने बना दिया CH2, यहां हमने बना दिया NH2, ये हमने बना दिया CH2, यहां हमने बना दिया NH2, यहां हमने बना दिया COO माइनस, COO माइनस. तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये अपना लोन पेयर इसको डोनेट करेगा, ये अपना लोन पेयर इसको डोनेट करेगा, राइट। हो गया ये स्क्वायर प्लेनर, क्योंकि चार चीजें आपको एक प्लेन में दिख रही है तो स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर समझेंगे यहां पर। ये आपका स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स, ये आपका स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स। लेकिन अब इसमें देखो ऑक्सीजन के सामने नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन के सामने ऑक्सीजन है, सेम लिगेंड आमने सामने नहीं है, तो ये हो गया आपका सिस फॉर्म, ये हो जाएगा आपका सिस फॉर्म, तो this will become cis form. तो ये आपका सिस हो गया, ये सिस हो गया। जबकि, जबकि अगर मैं ऐसा बना देता, मेटल यहां रखता, मेटल यहां रखता, ये हो जाता NH2 CH2 COO माइनस, यहां होता CH2 COO माइनस COO माइनस NH2, ऐसा होता। तो अब आप देखो यहां पर स्क्वायर प्लेनर तो यहां भी बन रहा है, ये एक प्लेन बन रहा है स्क्वायर में, तो स्क्वायर प्लेनर तो ये भी बन रहा है, लेकिन ऑक्सीजन के सामने ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन के सामने नाइट्रोजन है, सेम डोनर एटम सामने सामने, नाइट्रोजन के सामने नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन के सामने ऑक्सीजन है, सेम डोनर एटम सामने सामने है। जब सेम डोनर एटम सामने सामने है तो ये बन गया आपका ट्रांस आइसोमर, ये हो गया आपका ट्रांस और ये हो गया आपका सिस। तो ये हो गया आपका ट्रांस और ये हो गया सिस, दिस विल बी ट्रांस। तो ये हो गया आपका ट्रांस, ये हो गया trans, so this is trans and this is cis, ऊपर वाला सिस। तो ये सिस और ये ट्रांस, ये दो आइसोमर्स हो गए। तो इसका मतलब आपके पास एक और कंडीशन है, एक और कंडीशन है जहां पर ज्योमेट्रिकल आइसोमर देखने को मिल सकता है, वो बाइडेंटेट लिगेंड का केस है, लेकिन उसमें दोनों donor atoms should be different, और वो दोनों डोनर एटम्स अगर डिफरेंट होंगे तो फिर वो आपका क्या क्या लाने लगेगा, वो आपको, आप ये कह सकते हो कि वो आपका स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स के साथ ज्योमेट्रिकल आइसोमर दिखा देगा। लेकिन बाइडेंटेट होना चाहिए और डोनर एटम्स अलग होने चाहिए।
बाइडेंटेट्स में पॉसिबल तब नहीं होगा जब सेम डोनर एटम्स हो, क्योंकि उसमें हमेशा एक दूसरे के आमने सामने ही रहेंगे वो लोग, क्योंकि सेम डोनर एटम्स है ना दोनों जगह। बाइडेंटेट में जो दोनों डोनर एटम्स है वो सेम है, तो वो सेम जब दूसरे के साथ भी आएंगे तो सेम ही रहेंगे, सेम के सामने सेम ही रहेगा, सेम के बगल में भी सेम रहेगा, तो वहां पर आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे सिस और ट्रांस। लेकिन अगर बाइडेंटेट में अलग अलग डोनर एटम्स हैं तो जब वो दो आएंगे लिगेंड्स तो बाई में दो अगर डोनर एटम सामने सामने सेम वाले हैं तो ज्योमेट्रिकल, और अगर एडजेसेंट में है वो सामने सामने सेम नहीं है तो सिस। तो यहां पर आपका ये हो गया सिस, ये हो गया ट्रांस, मतलब सिस और ट्रांस सेम अगर सामने आमने सामने है सेम और डोनर एटम्स तो ट्रांस, और अगर सेम आमने सामने ना होकर एडजेसेंट है तो सिस। तो ट्रांस और सिस ये दो केस होता है। क्लियर हो गया? ये वाला फोर्थ पॉइंट है इस ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स की कैटेगरी में जिसमें हमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर देखने को मिलता है। स्क्रीनशॉट लेंगे इसका, फिर आगे बात करेंगे। फोर्थ वाले पार्ट का भी स्क्रीनशॉट बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हमने यहां समझा है। ओके, तो यहां पर फोर्थ पार्ट भी हमारा पूरे तरीके से कंप्लीट हो गया। लेट्स मूव अहेड, अगले पार्ट पर चलते हैं। और ये देखो इसका एग्जांपल, यही वाली चीज मैंने डायग्राम बनाया था, ये उन्होंने ट्रांस बनाया इसका, CH2COO और यहां से NH2, CH2COO और यहां से NH2। नाइट्रोजन के सामने नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के सामने ऑक्सीजन, ट्रांस। इसका सिस कैसे बनेगा? PT, यहां पर NH2, CH2, COO, ये हो गया, ठीक है। यहां पर O, CO, यहां पर आ जाएगा NH2 और यहां पर आ जाएगा CH2। तो ये आपको देखने को मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा। अब देख लो यहां पर ऑक्सीजन, अच्छा मैंने ये वही बना दिया बेसिकली, यहां पर कुछ नहीं, सिस बनाना है ना, मैंने ट्रांस बना दिया, एनीवे कोई बात नहीं। यहां पर देखेंगे तो CH2, यहां पर हो जाएगा NH2, और यहां हो जाएगा CO और यहां हो जाएगा O, खत्म। यहां पर देखो अब ऑक्सीजन के सामने नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन के बगल में ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन के सामने ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन के बगल में नाइट्रोजन है, एडजेसेंट है। तो ये हो जाएगा आपका सिस, ये हो जाएगा आपका सिस फॉर्म। तो ये सिस फॉर्म, ये आपका ट्रांस फॉर्म, सिस और ट्रांस, ये दो चीजें मिली। तो ये आपका हो गया सिस फॉर्म, ये हो गया आपका ट्रांस फॉर्म। ये दो आइसोमर्स आपको यहां देखने को मिलते हैं, सिस और ट्रांस। क्लियर हो गया? So this is what you are having as cis and trans isomer जो आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। क्लियर? स्क्रीनशॉट ले लें इसका भी, इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके चले। सो नाउ इसके अलावा और देखेंगे सिस और ट्रांस ब्रिजिंग लिगेंड्स में भी कई बार देखने को मिलते हैं, चर्चा करते हैं कैसे। Geometrical isomers is also shown by bridged binuclear planar complexes. Bridge binuclear मतलब ब्रिजिंग लिगेंड्स जहां पर होंगे, जहां पर दो न्यूक्लियस होंगे, दो सेंट्रल मेटल एटम होंगे, वहां पर भी आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमर देखने को मिलता है। लेकिन टाइप याद रखेंगे M two A four X two, जहां ए और एक्स दोनों आपके यूनिडेंटेट लिगेंड होंगे। एग्जांपल देख लेते हैं, P T C L two ethylene phosphine, ये ट्राइथिलीन फॉस्फीन है, पी एच थ्री होता है ना, तो वैसे P C two H five whole thrice है, ठीक है ना, और ये आपका बन गया होल टू। तो यहां पर आपके पास पी टी दो हो गए, दो P T, E T three P एक तरफ और सी एल टू एक तरफ, सी एल टू एक तरफ, इसके साथ भी ई टी थ्री पी एक तरफ और सी एल टू तो एक तरफ। जो दो सी एल बीच में आएंगे they are considered to be bridging ligands. इनको हम क्या कहते हैं? ब्रिजिंग लिगेंड्स। ये ब्रिजिंग लिगेंड्स होंगे। अब यहां पर सिस और ट्रांस कैसे पता चलेगा फिर? तो देखो ये अपने पास ट्राइथिलीन फॉस्फीन, ये आपके पास है ट्राइथाइल फॉस्फीन, और यहां पर भी ट्राइथाइल फॉस्फीन है, तो ये एडजेसेंट हो गए। यहां देखो ये दोनों एडजेसेंट हो गए, ये जो क्लोरीन है ये और ये क्लोरीन ये, ये दोनों एडजेसेंट हो गए, क्लोरीन क्लोरीन। तो ये हंड्रेड परसेंट आपका सिस फॉर्म हो गया, ये हंड्रेड परसेंट आपका सिस फॉर्म हो गया, तो ये आपका सिस फॉर्म हो गया, सिस फॉर्म। और यहां पर अगर आप देखोगे तो ये इथिलीन ट्राइथाइल फॉस्फीन और ये आपका ट्राइथाइल फॉस्फीन, ये फॉस्फीन आपके आमने सामने और क्लोरीन और क्लोरीन ये आपके आमने सामने, तो ये आपका सीधे तौर पे ट्रांसफॉर्म हो गया, ये ट्रांसफॉर्म हो गया।
तो ये आपका एक होता है सिस फॉर्म और एक होता है आपका ट्रांसफॉर्म। तो this is basically your cis form and this is basically trans form. तो ये आपका सिस फॉर्म और ये ट्रांसफॉर्म, ये आपको देखने को मिलता है। Are you getting my point? Clear हो गया ये चीज? तो सिस फॉर्म और ट्रांसफॉर्म क्लियर हो गया, ये वाली बातें, दोनों बातें सिस फॉर्म और ट्रांसफॉर्म। तो यहां पर आपको बस ब्रिजिंग लिगेंड को छोड़ दो, ब्रिजिंग लिगेंड तो आपके सिमेट्री रहेंगे, जो ब्रिजिंग लिगेंड के अलावा लिगेंड्स हो गए उनको आप देख लो क्या वो आमने सामने है, अगर है तो ट्रांस, अगर एडजेसेंट है तो सिस। तो यहां पर आपको ये चीज मिलेगा। टाइप याद रखेंगे M A two, sorry M two A four X two, ये वाला टाइप जो होगा ये वाला टाइप आपका दिखाएगा, जहां पर सभी जो लिगेंड्स होंगे वो यूनिडेंटेट होंगे, चाहे ए हो चाहे एक्स हो, चार ए है चार एक्स है, चार ए है और दो एक्स है, ये छह के छह लिगेंड्स आपके यूनिडेंटेट होंगे। बस इसमें याद रखना, अगर ए के सामने ए है और एक्स के सामने एक्स है तो, तो ये ट्रांस, और अगर ए के सामने एक्स है और एक्स के सामने ए है तो ये आपका सिस फॉर्म, तो ये आपका सिस फॉर्म। तो इस तरीके से आप ट्रांस और सिस को आप आइडेंटिफाई करते हो और इस तरीके से आप जज करते हो। कंसेप्ट क्लियर हो गया, ये चीज समझ में आ गई। तो फिफ्थ आपका हो गया ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स जो आपको देखने को मिलता है, ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर के पार्ट पे स्क्रीनशॉट लेंगे इसका एक बार, फिर आगे चर्चा करेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके, लेट्स मूव अहेड, अगले पॉइंट पर चलते हैं। Various octahedral complexes that shows geometrical isomerisms are as follows. अब अपन बात कर लेते हैं ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्रीज की, क्योंकि अभी तक हमने बात करी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्रीज की, अब आ गया अगला कंसेप्ट जो कि हो गया ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस का। तो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में भी हमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स देखने को मिलते हैं, हम उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में अब क्या होता है octahedral complexes? Octahedral complexes of MA4B2 type shows cis trans isomerism. Example dichloro tetraamine cobalt 2 complex. तो डाइक्लोरो हो गया B2, tetraamine A4, MA4B2 type shows cis trans isomerism, shows cis trans isomerism. तो ये हो गया dichloro tetraamine cobalt 2 complex, cobalt 2 complex ion, complex ion. इसमें आपके पास कोबाल्ट NH3 हो जाएगा बेसिकली, ये ये NH3 हो जाएगा और कितने होंगे, चार होंगे, तो it will become CONH3 whole four and this will become Cl2, Cl2 हो जाएगा। शो सिस ट्रांस isomerism कैसे दिखाएंगे सिस और ट्रांस, समझेंगे यहां पर।
पहले हम, अ, बात कर लेते हैं सिस फॉर्म की। इसमें क्या होगा, कोई भी कॉम्प्लेक्स के सामने, कोई भी लिगेंड के सामने, सॉरी, सेम लिगेंड नहीं होंगे। जैसे यहां Cl है, इसके सामने NH3 है, ये Cl है, इसके सामने NH3 है, यहां पर तो NH3 के चलो सामने NH3 क्योंकि चार है, लेकिन आपके जो पोजीशंस होंगी उसके हिसाब से आप देखोगे कि यहां पर एटलीस्ट एक ऐसा लिगेंड होंगे, पेयर ऐसे लिगेंड होंगे जो एडजेसेंट होंगे। यहां पर सारे लिगेंड्स एक दूसरे के ऑपोजिट होंगे, सेम लिगेंड्स। NH3 के सामने NH3, NH3 के सामने NH3, Cl के सामने Cl, यहां पर सारे लिगेंड्स जो होंगे वो एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट होंगे, सारे लिगेंड्स ऑपोजिट होंगे। तो ये लिगेंड जिसमें सब चीजें बिल्कुल ऑपोजिट होंगी ये आपको मिलेगा, और इसमें एटलीस्ट एक लिगेंड होगा जहां पर आपके एक लिगेंड पेयर होगा जो एडजेसेंट होगा। तो अगर सारे एक दूसरे के सामने हैं तो ट्रांस, एक दूसरे के एडजेसेंट एक भी आ गया तो वो आपका सिस। ये हो गया cis trans form. This is basically cis trans form. चर्चा कर लेते हैं इस पर, एग्जाम्पल के साथ चर्चा करेंगे तो ठीक है। अ, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इस वाले पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लो, फर्स्ट पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले लो, और भी पॉइंट्स अभी जो डिस्कस करते हुए चलने, but this is first point. तो यहां पर अपने को ये चीज भी समझनी है कि जो सिस और ट्रांस आइसोमर्स होते हैं, यानी कि जब आइसोमर्स बन जाते हैं, जब कंपाउंड का ओरिएंटेशन बदल जाता है, तो इवन कलर भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का चेंज हो जाता है। जैसे आप देखो एग्जांपल के तौर पे ये आपका सिस फॉर्म था, ठीक, M A three B three का सिस फॉर्म था जिसका वॉयलेट कलर था, लेकिन उसका ही जो ट्रांस फॉर्म था उसका ग्रीन कलर है। तो यहां पर आइसोमर्स बदल रहे हैं तो कलर भी चेंज हो रहा है। इससे यह साफ दिखता है कि दोनों coordination compounds अलग हैं, सिर्फ मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है उससे कुछ होता नहीं है, स्ट्रक्चर अलग है, नाम अलग है, फिजिकल प्रॉपर्टी अलग है, केमिकल प्रॉपर्टी अलग है, कलर अलग है, सब कुछ अलग है यहां पर। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है जानना, इसलिए आइसोमर्स कई बार बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरी आती है आइसोमर्स की। क्लियर हो गया? आगे चलते हैं, अगले पार्ट पर चलते हैं। Now further, and another type of geometrical isomer called facial and meridional isomers also occurs in octahedral coordination entities of the type MA3B3. जैसे MA3B3 आ गया तो इसमें एक फेशियल और मेरिडियोनल भी बनेगा। फेशियल और मेरिडियोनल, मैं इसमें अंतर बताता हूं फेशियल और मेरिडियोनल में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। जैसे cobalt NH3 whole thrice, NO2 whole thrice का देखो, ठीक है। If three donor atoms of the same ligands occupy adjacent positions and at the corners of an octahedral face, we have the facial isomer. अगर तीन डोनर एटम सेम लिगेंड्स के एडजेसेंट पोजीशंस ऑक्यूपाई करते हैं at the corners of an octahedral face, octahedral face का जो कॉर्नर्स हैं वहां पर सेम पोजीशंस ऑक्यूपाई करते हैं, तो इसको हम फेशियल आइसोमर कहेंगे। When the positions are around the meridian of the octahedron, around the meridian, जो मेरिडियन बनेगी उसके अराउंड ऑक्टाहेड्रन के फेसेस होंगे, we get this as meridional isomer, meridional. अब आप देखो एक चीज देखो, मेरिडियोनल और फेशियल के बारे में मैं बताता हूं।
यहां पर जो फेसेस होंगे, देखो कॉर्नर्स हो गए, ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया, आपको दिख रहा है, ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया। इसको अगर आप देखोगे तो इसमें ये बेसिकली एक ऑक्टाहेड्रल फेस हुआ, ये जैसे यहां पर आपके पास ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया, ये ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया, ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया, ठीक है, फिर ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया, ये एक ऑक्टाहेड्रल फेस हो गया। अब आप इसमें देखोगे तो आपको सारे फेसेस सेम लिगेंड्स के देखेंगे, जैसे NH3, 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 NO2, NO2, यहां पर एक फेस ये बन जाएगा, ये आपका NO2, NO2, same face के बनेंगे। ये फिर प्लेन के नीचे चला जाएगा, प्लेन के ऊपर चला जाएगा, ये चार फेसेस हो गए। तो यहां पर ये आपके NH3 same ligand, और ये क्या हुआ, कॉर्नर पर है NH3, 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 N2O, NO2, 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 तीन। तो ये आपका फेशियल, फेशियल आइसोमर हो गया। This is called your facial isomer. समझेंगे इस बात को कैसे बना रहा हूं देखेंगे। बीच में आपका कोबाल्ट, ये आपका NH3, ये आपका NH3, ये आपका NH3 और ये आपका NH3, ये आपका NH3, sorry तीन NH3 है ना, my mistake, तीन NH3। तो यहां पर आपका ये मॉलिक्यूल बनेगा, ये मॉलिक्यूल, ये आपका NH3, ये तीन हो गए, और तीन आपको NO2 देने, तो एक NO2 ये, एक NO2 ये और एक NO2 ये हो गए आपके पास तीन दी, ठीक है। तो ये आपका, अब देखो फेस देखो, फेस देखो आप, एक फेस आपका ये बनेगा, ये फेस एक बनेगा, देखेंगे यहां पर ऐसे ऊपर चार फेसेस, ऊपर चार फेसेस, नीचे आप देखोगे तो नीचे चार फेसेस, नीचे चार फेसेस, तो एक दो तीन और चार, ये चार फेसेस। तो यहां पर ऊपर चार फेसेस और नीचे चार फेसेस, ऊपर के चार फेसेस अगर आप देखो और नीचे के चार फेसेस अगर आप देखो तो आपको कुछ समानता मिलेगी। NH3 NH3 से बना, ये एक फेस है जो पूरा NH3 से बना है, पूरा NH3 से। ये एक फेस है जिसमें दो NO2 आ रहे हैं, ऊपर NH3 है, ठीक है, ऊपर NH3 है, बाकी सेम फेस है। लेकिन आपको ये सेम फेस दिख रहा है, मतलब ये एक ऐसा फेस दिख रहा है जो सेम लिगेंड से बना है। ऐसे ही आप देखो यहां पर ये एक फेस, ये एक फेस आपको दिखेगा, ये ये फेस भी आपको पूरा एक सेम लिगेंड से बना हुआ दिख रहा है, NO2 NO2 NO2। जब सेम लिगेंड से बने हुए फेसेस आपको दिखेंगे तो इस आइसोमर को हम फेशियल आइसोमर कहेंगे, फेशियल।
तो ये जो आइसोमर हो गया बेसिकली ये हो गया आपका फेशियल आइसोमर। सेम फेस पे बना हुआ दिख रहा है तो यहां पर आपको फेशियल आइसोमर मिलेगा सेम फेस पर। तो ये फेस फेस मतलब same face in the sense कि फेस पर सेम लिगेंड्स है। इसमें अगर आप मेरिडियोनल देखोगे तो आपको एक भी ऐसा नहीं दिखेगा जिसके पास सेम फेस हो, एक भी ऐसा नहीं दिखेगा जिसके पास सेम फेस, मतलब एक भी ऐसा फेस नहीं होगा जिसमें सेम लिगेंड्स हो। तुम देखो यहां पर ये फेशियल आइसोमर हो गया, मैं मेरिडियोनल बना देता हूं, यहां पर मेरिडियोनल बना रहा हूं, यहां पर ये हो गया कोबाल्ट, ये हो गया आपका NH3, ये हो गया आपका एक NH3, और यहां पर इसके नीचे एक NH3, ये NH3 हो गया, ये NH3 हो गया। अब बाकी जगह पर आप NO2 जोड़ दो, तो बाकी जगह पर मतलब ये हो गया आपका NO2, ये हो गया आपका NO2, ये हो गया आपका NO2, ये NO2 जोड़ दो। अब आप देखो, ठीक है, थोड़ा NH3 को और बड़ा कर देता हूं, इसको भी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, इसको भी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, तो ये NH3 हो गया। ठीक है, अब आप देखो ये हो गया अपना एक ज्योमेट्री, ये वाली, ये, और एक हो गई आपकी ये, ये चार फेसेस दिख गए आपको, चार फेसेस दिख गए, बस यही चीज चाहिए थी। ये चार फेसेस हो गए आपके, एक दो तीन चार, ये एक दो तीन चार। अब देखो इस फेस में आपको दिखेगा एक NO2 यहां पर, इस फेस में दिखेगा एक NH3, इस फेस में देखोगे एक NH3, मतलब एक भी ऐसा फेस नहीं है इसमें जो सेम लिगेंड से बनाओ। इसमें तो दो दिख गए थे, मैंने आपको सामने अपफ्रंट दो दिखा दिए थे। यहां पर आपको एक भी फेस ऐसा नहीं है जिसमें आप कह सको कि यार ये पूरा का पूरा चेहरा, ऑक्टाहेड्रल में आठ चेहरे होंगे, ऑक्टाहेड्रल नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि इट हैज एट फेसेस, बनता छह लिगेंड से। बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं, कई बार पूछते हैं ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में कितने लिगेंड्स होंगे, बच्चे पटाख से बोलते हैं आठ। आठ नहीं होंगे, लिगेंड छह होंगे, चार एक प्लेन में, ऊपर एक पिरामिड, नीचे एक पिरामिड, तो ये हो गया स्क्वायर बीच में, ऊपर एक पिरामिड नीचे एक पिरामिड, मतलब बाय पिरामिडल। तो ज्योमेट्री हो जाती है स्क्वायर बाय पिरामिडल, बाय पिरामिडल क्योंकि दो पिरामिड्स होते हैं ऊपर और नीचे। So this will become square bipyramidal, दो पिरामिड है क्योंकि यहां पर, तो इस वजह से टोटल आठ फेसेस होंगे। ऊपर, ऊपर की तरफ, ऊपर जो पिरामिड बन रहा है, एक फेस ये, एक फेस ये, एक फेस ऐसा और एक फेस पीछे ऐसा। तो आप देखो, इमेजिन करो चार, आप पीछे एक ट्राइंगल, आपके आगे एक ट्राइंगल, राइट हैंड साइड में एक ट्राइंगल, लेफ्ट हैंड साइड में एक ट्राइंगल। कितने ट्राइंगुलर फेसेस हो गए? चार। सेम चीज चार नीचे से होते हैं, तो चार नीचे से आपके चार फेसेस दिखेंगे, तो टोटल फेसेस हो जाएंगे आठ, इसलिए ऑक्टाहेड्रल। इसमें आपके दो फेसेस मैंने अपफ्रंट दिखाए जिनके पास सेम लिगेंड होता है। इसके पास आप कहीं से भी किसी भी एंगल से देख लो, एक भी फेस ऐसा नहीं है जिसमें सेम लिगेंड होगा, तो ये आपका हो जाएगा meridional isomer. Meridional isomer, this is called as meridional isomer. तो ये आपका मेरिडियोनल आइसोमर। कंसेप्ट क्लियर हो गया, फेशियल और meridional. So when the positions are around the meridian of the octahedron, we get meridional isomer. So it, if it is an around the meridional meridian, अगर पोजीशंस लिगेंड की अराउंड द मेरिडियन है, मेरिडियन समझ गए, ये आपके मेरिडियन हो गई एक, ये मेरिडियन हो गई, ये मेरिडियन हो गई, तो सेम लिगेंड्स है, तो यहां पर आप देख लोगे तो this will become meridional isomer. या आप सिंपल फेस से देख लो, अगर आप मेरिडियन से नहीं देख सकते आप फेस से देख लो, तो फेस से अगर आपको सेम लिगेंड एक भी फेस पे दिख रहे हैं तो फेशियल, एक भी फेस पर अगर, अगर आपको सेम लिगेंड नहीं दिख रहा तो मेरिडियोनल। बनाने का तरीका सिंपल ये है, ये आपके फेशियल और मेरिडियोनल आइसोमर होंगे। geometrical आइसोमर का टाइप है, बट सिस और ट्रांस का टाइप नहीं है, ये फेशियल और मेरिडियोनल का टाइप है, सिस और ट्रांस का नहीं है, फेशियल और मेरिडियोनल का टाइप है। क्लियर हो गया? और चर्चा करेंगे इसकी, पहले इतने पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि यहां पर हम geometrical आइसोमर्स बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं। स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेंगे, will move to the next part. Okay, आगे चलते हैं फर्दर, यहां पर देखते हैं इवन AA2, जहां AA bidentate ligand है, और B2 type octahedral complexes also show cis and trans isomers where AA and can be symmetrical bidentate ligand like ethylene diamine, symmetrical bidentate ligand होगा, and B can be an anionic ligand such as Cl minus, Cn minus, NO2 minus, but होगा unidentate. कैसा यहां पर देखेंगे, M AA2 B2, M AA2 B2, ये। अब यहां पर अगर आप देखोगे तो बेसिकली AA जो है वो बाइडेंटेट लिगेंड है और जो B है वो आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है, वो आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है। तो AA is bidentate and B जो है वो बेसिकली आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है। अब यहां पर देखेंगे अपन इसका एग्जांपल से ही मैं समझा देता हूं, बनाकर बताता हूं। प्रॉपर जो एग्जांपल है वो हमारे पास PtEN2Cl2, platinum ethylene one two diamine, ethylene one two diamine, ethylene diamine जिसको बोल सकते हो, एंड Cl2, ये इसी टाइप का है। इसका एग्जांपल है। क्यों? क्योंकि EN is bidentate ligand, symmetrical bidentate ligand, और Cl chlorine जो है वो आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है, तो it's a unidentate ligand. Cl जो है वो आपका यूनिडेंटेट लिगेंड है, Cl, ठीक है, यूनिडेंटेट लिगेंड। अब समझेंगे यहां पर PtEN2Cl2, PtEN2Cl2, यहां पर ध्यान से देंगे, यहां पर ध्यान से देखेंगे तो ये हो गया हमारे पास एक PT, और दोनों जो बाइडेंटेट लिगेंड है उनको हमने आमने सामने रखा। आमने सामने रखेंगे तो इट विल बी ट्रांस। कैसे आमने सामने रखा? ये मैंने इथिलीन डायमीन बना दिया, कुछ ऐसा लोन पेयर दे रहा है। ये मैंने इथिलीन डायमीन बना दिया, कुछ ऐसा लोन पेयर डोनेट कर रहा है। ऊपर से अपना Cl आ रहा है, नीचे से अपना Cl आ रहा है। ये बन गया आपका octahedral geometry. This is octahedral geometry. समझ आया ऑक्टाहेड्रल? आठ फेसेस होंगे इसके भी, देखोगे अगर ध्यान से। डॉटेड स्ट्रक्चर में बनाता हूं, बीच में पूरा स्क्वायर, ठीक है, कुछ ज्यादा बड़ा स्क्वायर हो गया, ऐसे रेक्टेंगुलर हो गया, but it will be a square, it will be a square. यहां पर ये स्क्वायर हो गया, ये ऊपर, ऊपर ये एक बॉन्ड, ये हो गया चार, ये नीचे चार, ये आठ फेसेस हो गए। तो this is what we are having as this complex PtENCl2, EN2Cl2। दोनों इथिलीन डायमीन आमने सामने, दोनों क्लोरीन आमने सामने। आमने सामने की पोजीशन हमेशा ट्रांस आइसोमर पैदा करती है, तो ये ट्रांस आइसोमर हो गए। आमने सामने की जो पोजीशन होगी ये हमेशा ट्रांस आइसोमर पैदा करती है, तो ये दोनों, ये आपका ट्रांस हो गया। इसका सिस बनाए, इसका सिस फॉर्म बनाए तो कुछ नहीं करना, पीटी को बीच में रखना है, पीटी को बीच में रखना है। यहां हो जाएगा कौन सा, इथिलीन डायमीन, ये हो गया इथिलीन डायमीन, यहां हो गया अपना कौन सा, इथिलीन वन टू डायमीन। अब ये एडजेसेंट हो गया, जबकि क्लोरीन की पोजीशन कुछ ये है, ये क्लोरीन की पोजीशन है, तो ये क्लोरीन की पोजीशन है। समझ में आया? ये क्लोरीन की पोजीशन हो गई। थोड़ा सा और इसको ऐसा बनाते हैं, तो ये अपने पास एक और ये ऐसा, so this becomes ethylene one two diamine, ये, और ये अपने पास हो गया क्लोरीन, ये अपने पास हो गया क्लोरीन, ये क्लोरीन, ठीक है। तो ये अपने पास हो गया सिस फॉर्म। क्यों सिस फॉर्म हो गया भाई? क्योंकि दोनों इथिलीन वन टू डायमीन जो है वो एडजेसेंट है, दोनों क्लोरीन एडजेसेंट है। No two ligands are opposite to one another, ना बाइडेंटेट वाला ना यूनिडेंटेट वाला। तो बाइडेंटेट वाला भी अगल बगल में है और यूनिडेंटेट वाला भी अगल बगल में, जबकि इसमें बाइडेंटेट के सामने बाइडेंटेट था, यूनिडेंटेट के सामने यूनिडेंटेट था, इसलिए ट्रांस था। इसमें एडजेसेंट है तो ये अपना सिस हो गया। तो इसका, इसका नाम वही होगा, जैसे हम नामकरण करते हैं ना, सबके नाम वही होंगे, बस नाम से पहले आपको सिस और ट्रांस वर्ड का इस्तेमाल करना है। तो वहां पर नाम आप अलग मान लोगे, क्योंकि ट्रांस एक में आ गया नाम में, एक में सिस आ गया, तो नाम ऑब्वियसली अलग हो गए, और जब नाम अलग हो गए तो दोनों कोऑर्डिनेशन कंपाउंड अलग हो जाएंगे। तो ये आपकी ज्योमेट्री होगी सिस और ट्रांस के केस में, ये ज्योमेट्री होगी सिस और ट्रांस। तो देख लो, ये मेटल है, ethylene one two diamine, ethylene one two diamine बिल्कुल एडजेसेंट है, बी बी एडजेसेंट है, सिस फॉर्म, ये सिस हो गया। ये मेटल है, ethylene one two diamine, ethylene one two diamine आमने सामने, और बी और बी आमने सामने, ये दोनों आमने सामने, ये दोनों आमने सामने, तो ये हो गया हंड्रेड परसेंट ट्रांस। आमने सामने में ट्रांस, एडजेसेंट में सिस, तो एडजेसेंट में सिस, आमने सामने में ट्रांस, ये चीज मिलेगी। तो an example of this type is PtEN2Cl2, octahedral complexes of AM5B और AA3 where AA are symmetrical bidentate ligand do not exhibit geometrical isomerism. MA5B और MAA3 आपके कभी भी आइसोमर्स नहीं दिखाएंगे ज्योमेट्रिकल। AA3 तो इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसमें आपको देखोगे सबके कॉम्प्लेक्स सिमेट्रिकल होंगे। AA3 मतलब MEN3 कोई मान लो, कोई मेटल मान लो जिसमें तीन इथिलीन डायमीन है, तो स्ट्रक्चर देखोगे अगर, अगर MA3 का स्ट्रक्चर देखोगे तो MAA3 ये आपका फॉर्म है, जहां पर AA जो है वो आपका बाइडेंटेट लिगेंड है, वो आपका बाइडेंटेट लिगेंड है। तो M A A A A जहां है आपका बाइडेंटेट लिगेंड है। अब वो तीन है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इथिलीन कोई भी मैं ले लेता हूं एग्जांपल, सपोज करो एम कोई मेटल ले लिया, इथिलीन, इथिलीन वन टू डायमीन ले लिया, वो भी तीन, ठीक है, इसका एग्जांपल बना लेते हैं। तो अब तुम देखो यहां पर अगर ज्योमेट्री देखोगे तो बहुत सिंपल है, ये रहा मेटल, यहां पर ये रहा एक इथिलीन वन टू डायमीन, एक ये इथिलीन वन टू डायमीन और एक ये इथिलीन वन टू डायमीन। अब आप देखो ये जो स्ट्रक्चर आपके सामने बना है, इस स्ट्रक्चर में, इस स्ट्रक्चर में आपको कुछ नहीं, कोई सिमेट्री समझ में नहीं आएगी। मतलब इसमें क्या होगा, इसके सामने कौन किसके सामने, कोई किसी के सामने नहीं है, कह लो सब सबके सामने। तो इथिलीन वन टू डायमीन है, तो ये एम ए थ्री टाइप हो गया। It will exhibit no geometrical isomer, इसका कोई ज्योमेट्रिकल आइसोमर आपको नहीं दिखे, दिखाई देगा, नो ज्योमेट्रिकल आइसोमर, इसके पास कोई ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं है, नो ज्योमेट्रिकल आइसोमर। तो M ethene, ethene one two diamine, ethene, ये तीन इथीन हो गए। तो this will show no geometrical isomer, no geometrical isomer. यही चीज यहां पर लिखिए कि ये कभी भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं दिखाएगा M A three. M A five B में तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि दो लिगेंड्स है ए और बी, यूनिडेंटेट है, लेकिन ए के पांच एटम से पांच लिगेंड्स है, पांच, अ, अ, बेसिकली उनकी मल्टीप्लिसिटी है, और बी का एक है। तो एम ए फाइव बी में तो बी हमेशा ए के सामने ही दिखेगा और बी हमेशा ए के एडजेसेंट होगा। एक अकेला है ना बी, भैया रजिया फंस गई गुंडों में, एक अकेला बी है, उसको पांच ए ने घेर लिया, तो कह लो उस बी के सामने भी ए होगा और बी के साइड में भी ए होगा, कोई फर्क नहीं पड़ना। तो ये भी कभी क्या करेगा, आपको नहीं दिखा सकता। एम ए फोर बी टू में हम बात कर चुके हैं फेशियल और मेरिडियोनल बनेगा, फेशियल और मेरिडियोनल। और M A three B three में हमने देख लिया है कि वहां पर भी सिस्ट्रांस बन सकता है, ठीक है। फोर टू में तो हम लोगों ने यहां पर यह भी देखा था M A four B two, A three B three में हमने फेशियल मेरिडियोनल देखा था, ए फोर बी टू में हमने सिस और ट्रांस देखे थे, ए फोर बी टू में, ये ए फोर बी टू में सिस और trans. A three B three will be facial meridional, A four B two का जो टाइप आएगा उसमें आपका वही सिस और ट्रांस, ठीक है ना, कि कोई भी जो, अ, लिगेंड्स होंगे वो एक दूसरे के ऑपोजिट में नहीं होंगे, ठीक है ना, बट यहां पर आपके पास ऑपोजिट में होंगे, ठीक है, सारे लिगेंड्स। तो क्लियर हो गया यहां पर ये वाला पार्ट क्लियर हो गया, एम ए थ्री वाला पार्ट, कि ये वाला पार्ट जो होगा ये हमेशा कोई भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर नहीं देगा, नो ज्योमेट्रिकल आइसोमर, तो it will exhibit no geometrical isomer.
No geometrical isomer. Clear हो गया? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। तो भैया इसका स्क्रीनशॉट देख लिया, ठीक है। ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर का एक और टाइप था, यहां पर एक और टाइप की बात कर लेते हैं। Even complexes having six different ligands, मतलब एक ML6 का टाइप है लेकिन उस ML6 में छह लिगेंड डिफरेंट है। ML6 कैसे होगा भाई? ML6 में छह लिगेंड्स डिफरेंट है, छह के छह ligands A B C D E F, hundred percent ये छह के छह डिफरेंट लिगेंड्स अगर होंगे तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर बिल्कुल दिखाएगा। क्या करना, एक को फिक्स रखना और बाकी पांच की पोजीशंस बदलते रहना, एक को फिक्स करना और बाकी पांच की पोजीशंस बदलते रहना, तो आपको छह, यहां पर पंद्रह लगभग स्ट्रक्चर्स मिलेंगे ML6 type के। ML6 तो आप समझ गए, तो आपके पास एक M होगा, यहां पर एक A होगा, यहां B होगा, यहां C होगा, ये C होगा, यहां ये D होगा, यहां पर E होगा और यहां पर कहीं F होगा। तो आपके पास ये बेसिकली बन जाएगा, ये आपके पास बन जाएगा ML6 type. अब आप एक की पोजीशन किसी की भी फिक्स कर लेना, किसी भी एक की पोजीशन फिक्स कर देना। सपोज करो आपने ए लिगेंड की पोजीशन को फिक्स कर दिया और बाकी छह को आप अगर घुमाओगे, बाकी पांच को, सॉरी, बाकी पांच को अगर आप घुमाओगे तो आपको पंद्रह ऐसे ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स मिलेंगे। तो यहां पर आपको ओवरऑल ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स जो मिलेंगे वो फिफ्टीन आइसोमर्स होंगे। तो यहां पर सिंपल सा फंडा है, complexes having six different ligands M, A, B, C, D, E, F shall exhibit geometrical isomerism. Theoretically fifteen different isomers should be possible. तो theoretically there should be fifteen different isomers, तो पंद्रह डिफरेंट आइसोमर्स पॉसिबल होंगे। In practice three isomers of the complex P T C five H five N N H three N O two C L B R I have actually been isolated. और इन पंद्रह में से सिर्फ तीन जो है आइसोमर्स वो अभी परफेक्टली आइसोलेट हो चुके हैं। बन पंद्रह सकते हैं, थियोरेटिकली पंद्रह बन सकते हैं, लेकिन दा-, दावा ये नहीं कर सकते कि वो पंद्रह के पंद्रह एग्जिस्ट करेंगे, पंद्रह के पंद्रह वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाएंगे, इसका दावा नहीं कर सकते। लेकिन हम ये बोल सकते हैं बिल्कुल कि पंद्रह में से पंद्रह थियोरेटिकली बन सकते हैं, जिसमें से अगर इस कॉम्प्लेक्स की बात करोगे जिसमें पीटी, अ, प्लैटिनम होगा, पिरिडीन होगा, अमाइन होगा, नाइट्रो होगा, क्लोरो, ब्रोमो, आयोडो होगा, उसके तीन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स तो देखने में आ गए, प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करते हैं, बन पंद्रह सकते हैं लेकिन तीन प्रैक्टिकली एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो यहां पर आपको बस कुछ नहीं करना, एक की पोजीशन फिक्स करनी है, बाकी मेनली जो बाकी तीन चार पांच है उनको आपको घुमाते रहना है। तो यहां पर आपके पास ML6 type जिसमें छह के छह लिगेंड्स डिफरेंट होंगे, हंड्रेड परसेंट वो पंद्रह ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स आपको दे सकता है। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेंगे इस वाले पार्ट का भी।
ओके, उसके बाद ज्योमेट्रिकल आइसोमर का लास्ट पार्ट जो है उसमें यह बात की गई है कि as was observed in square planar complexes, unsymmetrical bidentate ligands also give rise to geometrical isomerism in octahedral complexes. Square planar complexes में जैसे हमने कहा था कि अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट, अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट मतलब बाइडेंटेट है मतलब दो लोन पेयर डोनेट करेगा लेकिन दोनों एटम्स डिफरेंट होंगे, अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट होगा। तो जैसे वहां पर हमने ML4 में देखा था वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर दिखाएंगे, उसी प्रकार से ML6 octahedral ज्योमेट्री में भी वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर दिखाएंगे, ML6 में भी। तो MAB3 टाइप से, इसमें कुछ नहीं करना। अगर MAB3 टाइप से तो यहां पर अगर B के सामने इधर B है, A के सामने इधर A है, B के सामने इधर B है, मतलब बिल्कुल आमने सामने, तो ये हो जाएगा कौन सा वाला, ट्रांस। लेकिन अगर मेटल के सामने, मेटल में B के सामने A है और A के सामने B है, यहां पर भी अगर B है और यहां पर अगर A है, तो ये कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा सिस। क्लियर हो गया? सिस और ट्रांस में बस ये समझना है, क्योंकि जब आप अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेट की बात करोगे, आप ए बी थ्री की बात करोगे, तो ए बी एक अलग एटम है, डोनर एटम अलग है, और बी एक डोनर एटम अलग है। Both the donor atoms are different. A is a different donor atom and B is a different donor atom. तो A और B both are different donor atoms. जब दो different donor atoms होंगे तो अगर वो दो different donor atoms आमने सामने हैं तो ट्रांस हो जाएंगे, लेकिन अगर एक साथ है, आमने सामने नहीं है, एडजेसेंट है, तो फिर वो सिस हो जाएंगे। और इसमें याद रखना यहां पर आपके पास छह बनेंगे, टोटल छह बनेंगे। तो यहां पर आपके पास ए हो जाएगा, यहां पर आपके पास बी हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल आपके पास कितने बनेंगे, एम एल सिक्स टाइप, क्योंकि ये जो, जो है ज्योमेट्री वो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री है, लेकिन कॉम्प्लेक्स वैसे ही आपका ज्योमेट्रिकल आइसोमर देगा जैसे आपका स्क्वायर प्लेनर में दिया था। तो स्क्वायर प्लेनर में जैसे दिया था एम एल फोर टाइप में, वैसे ही आपका ऑक्टाहेड्रल में भी bidentate, unsymmetrical bidentate ligand geometrical isomers produce करेगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेंगे क्योंकि ये हमारा ज्योमेट्रिकल आइसोमर यहां पर पूरा खत्म होता है बच्चों। यहां पर हमने पूरा ज्योमेट्रिकल आइसोमर देख लिया, स्क्रीनशॉट लेंगे। Okay, so this is where we ended the whole geometrical isomers in all. तो यहां पर पूरा ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब अगला जो Video होगा that will be totally based on optical isomer, लेकिन उसको हमने अलग पार्ट कर लिया है क्योंकि ऑप्टिकल आइसोमर अपने आप में बड़ा टॉपिक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर भी बड़ा लेक्चर हो गया है, लगभग लगभग सवा घंटे के आसपास का लेक्चर ये हो गया है। तो ऑप्टिकल आइसोमर जो होगा वो हम एक अलग से Video देखेंगे। उस अलग Video में हम लोग ऑप्टिकल isomerism जो प्लेन पोलराइज लाइट को डेक्स्ट्रो रोटेटरी क्लॉकवाइज और लेवो रोटेटरी एंटी क्लॉकवाइज कैसे, क्यों और किसमें रोटेट करेगा, क्या मिरर इमेजेस होंगी, क्या वो सुपर इंपोजेबल होंगी कि नहीं होंगी, इन सभी चीजों की चर्चा करेंगे हम अपने अगले Video में, जिसमें हम ऑप्टिकल isomerism को देखेंगे।
बाकी आपको पता है Magnet Brains के चैनल पर और वेबसाइट दोनों जगह पर आप कोई से भी कोर्स की अगर आप तैयारी कर रहे हो, आप नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक किसी भी क्लास में अगर हो तो हर क्लास का हर सब्जेक्ट अवेलेबल है Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर भी और Magnet Brains की वेबसाइट पर भी। जैसे अगर आप cbse की तैयारी कर रहे हो या कोई यूपी बिहार बोर्ड जो स्टेट बोर्ड्स होते हैं उनकी तैयारी कर रहे हो तो इसके एक्सक्लूसिव कंटेंट अवेलेबल हैं। साथ में अगर आप कोई रिलेटिव को जानते हो जो फाउंडेशन क्लासेस में हो, नाइन्थ और टेंथ में हो, अभी एनटीएसई ओलंपियाड की तैयारी कर रहा हो, या आप या आपके फ्रेंड CUET, IIT, JEE, NEET की अगर तैयारी कर रहे हैं, या कोई बड़े भैया दीदी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, गवर्नमेंट सेक्टर के कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे banking and insurance, RRB, SSC, UPSC, JAB, CAB, अगर इन किसी भी कोर्सेज की वो तैयारी कर रहे हैं तो आप सबसे अच्छा तरीका उनको इस चैनल को रेफर करके बेस्ट गिफ्ट दे सकते हो। सबसे अच्छा गिफ्ट तुम ये दे सकते हो कि इस चैनल को तुम रेफर कर सकते हो, उनको बोल सकते हो कि यहां पर 100% फ्री एजुकेशन है और ये सारे courses exclusively free of cost available है। और साथ ही आप वेबसाइट का भी लिंक शेयर कर सकते हो which is W W W dot magnet brains dot com, क्योंकि लेक्चर्स जब वो वेबसाइट पर आकर देखेंगे तो उन्हें एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा, उनको प्लेलिस्ट के लिए भाग, आ, मतलब भटकना नहीं पड़ेगा कहीं, उनको कहीं लेक्चर्स को मैनुअली सर्च नहीं करना पड़ेगा, वहां पर सभी कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे, सामने लेक्चर्स प्रकट हो जाएंगे। Test series, doubt solving sessions, chapter wise test, ये सारी चीजों को आपको जो यूट्यूब पर शायद ना अवेलेबल हो वो आपको वेबसाइट पर अवेलेबल होगा। तो magnetbrains डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाकर उनसे बोलें, आप भी वेबसाइट पर जाकर लेक्चर्स देखें, जहां पर आप लेक्चर्स मोबाइल से, लैपटॉप से, टैबलेट से, डेस्कटॉप से, किसी से भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हो, बिना किसी सब्सक्रिप्शन कॉस्ट के, बिना किसी कूपन कोड के, बिना किसी पैकेज को कोई बाय करे बिना आप 100% फ्री एजुकेशन यहां से ले सकते हो, यहां से गेन कर सकते हो। तो जरूर रिकमेंड करें लोगों को, जरूर आप भी इसको अभी तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जितना ज्यादा हो सके लोगों के साथ इस चैनल को शेयर करें। इसी तरीके से Magnet Brains को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Stay tuned, stay connected, thank you.